कहानियों की श्रृंखला में एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके समक्ष kadambari mehra की प्रसिद्ध कहानी Mera Dil Mera Chehra लेकर उपस्थित हुई हूँ। यदि आपको यह कहानी अच्छी लगे तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें। कहानी Mera Dil Mera Chehra. हाँ, यह एक प्रेम कथा है, मगर अधूरी। एक खूबसूरत रास्ते पर चलते हुए दो नवल प्रेमी, सहसा वह प्रेम पथ टूटा हुआ गहवर बन जाता हो और आगे जाने की कोई सूरत नहीं। यही हुआ कंचन और मुकुंद के साथ। कंचन हमारे ही साथ स्कूल में पढ़ाती थी, इंद्रेश सातवीं को पढ़ाती थी। कंचन चौथी कक्षा की अध्यापिका थी। मेरा विषय अंग्रेजी था, जो मैं सब बड़ी कक्षाओं को पढ़ाती थी, यानी नौवीं, दसवीं और ग्यारहवीं। कंचन नृत्य और संगीत भी देखती थी। एक दिन इंद्रेश ने एक बच्ची को जोर जोर से डांटा, क्योंकि उसने जो तस्वीर बनाई थी वह उसको पसंद नहीं आई। मुझे उस बालिका की मासूमियत पर तरस आ गया। इंद्रेश ने सब बच्चों से अपनी प्रिय मित्र या व्यक्ति की तस्वीर बनाने के लिए कहा था। उस बच्ची ने कंचन की तस्वीर बना दी। बस इंद्रेश का गुस्सा फूट पड़ा। तो क्या हुआ इंद्रेश, जाने दो उसको, वह संगीत में अच्छी है और अगर उसको अपनी टीचर पसंद है तो वह क्या करे। तुमको नहीं पता, यह लोग जानबूझकर उसी को चुनती हैं उसका मजाक बनाने के लिए। शायद ऐसा न हो उसके मन में। जाने दो, कंचन को मत बताना। इंद्रेश कुछ ठंडी पड़ी। अक्सर ऐसा हुआ है। कंचन का मुंह जला हुआ है, चमड़ी दो तीन रंग की हो गई है। हर वर्ष उसका चेहरा अनेक प्लास्टिक सर्जन्स के हाथों सुधारा जाता है। भला हो हमारी प्रधान अध्यापिका मिसेज अंसारी का, जब भी उसको जाना होता है वह छुट्टी सैंक्शन करवा देती हैं। कंचन के लिए इतनी छूट पर कोई कुछ नहीं बोलता। रोज़ उसको पहुंचाने और घर ले जाने उसके पिताजी आते हैं अपनी कार में। कहा जाता है कि गैस का स्टोव फट गया था, जिससे उसका चेहरा बिगड़ गया। उस दिन वह बच्ची जब संगीत की कक्षा में गई तो कंचन ने उसकी उदासी का कारण पूछ लिया। बच्ची भरी बैठी थी, रोने लगी। कंचन ने प्यार से चुप कराया और सारी बात पूछ ली। स्टाफ रूम में आकर उसने इंद्रेश से वह तस्वीर मांगी।
बहुत नाना करते हुए, झिझकते हुए इंद्रेश ने दे दी। कंचन उसको देखकर जरा भी विचलित नहीं हुई। सहज भाव से उसको चूम लिया और अपनी मधुर आवाज़ में बोली, कितनी अच्छी तो बनाई है। और दस ग्यारह वर्ष की उम्र की बच्ची से इससे अधिक क्या लोगी? मैंने इंद्रेश का पक्ष लेते हुए कहा कि वह तुमको दुखी नहीं करना चाहती थी। कंचन इंद्रेश को किंचित बरसती हुई बोली, कब तक मातम मनाओगी मेरे चेहरे का? शेक्सपियर ने कहा था, what is in a name. उसी तरह मैं कहती हूँ, what is in a face. Indresh बहुत गमगीन हो गई। बोली, काश मैं उस दिन तुमको घर तक छोड़कर आती, मेरे रहते वह तुम पर। बस हमेशा अपने को दोष देने बैठ जाती हो। मेरे अंदर तो कुछ नहीं बदला। क्या दिया उस रूप ने मुझे? टूटे सपने, सतही छिछोरा प्रेम, धर्म के नाम पर किया गया अपराध और शारीरिक पीड़ा, इतनी कि शब्द नहीं कह सकती। आजन्म रोते मेरे माँ बाप, कलपती दादी, मेरा भाई जो मुझसे डर गया था। मेरे सौभाग्य से मैं समर्थ परिवार से हूँ, मेरा इलाज हो सका। उन सैकड़ों स्त्रियों की व्यथा को सोचो जिनके माँ बाप इलाज नहीं करवा पाते और कितनी बार बेटियों को स्वयं जहर देकर उस दर्द से मुक्त कर देते हैं। मैं आत्मनिर्भर हूँ, सब मुझको प्यार करते हैं। मेरी भाभी भी मेरा आदर करती हैं, उसके बच्चे मेरा मुंह चूमते हैं, तो सोचो मेरी खुशी। मत किसी के प्यार को ठुकराओ, यही तो मुझे जिंदा रखता है। कंचन का साहस देखकर मेरी आंखें भी डबडबाने लगी। कंचन के पिताजी दो भाई थे। घर की दुकान रोजमर्रा के सामान बेचने की थी। जब बड़े भाई की शादी हो गई तो उसके ससुराल वाले अलग काम करवाने की फरमाइश करने लगे। उनकी पत्नी शीला जबरदस्त चालाक थी, जुबान की तेज और स्वार्थी। सास और ससुर ने अपनी भलाई इसी में समझी कि इनको अलग काम करवा दिया जाए। छोटे बेटे रघु की शादी सोच समझकर दूर गांव में की गई और केवल खाता पीता परिवार ही देखा गया।
अचला गोरी, सुंदर और शांत स्वभाव की थी, दसवीं तक पढ़ी भी थी। शीला के तीन बेटियां हुईं। उधर अचला ने शादी के दो वर्ष बाद कंचन को जन्म दिया। छठी की पूजा में जब शीला नए बच्चे को देखने आई तो दरवाजे पर से ही ताना देकर अपनी सास से पूछा, क्यों, तुम्हें तो बहुत उम्मीद थी कि अचला के लड़का होगा, अब क्या हुआ? सास ने नई बच्ची को आंचल में समेट लिया और दिठौना लगाकर कहा, पहली संतान कुछ भी हो ठीक है। अरे देख तो कैसी सुंदर है, बदन पर एक रुआ तक नहीं, एक सुंदर बेटी सात बेटों के बराबर। शीला का मुंह उतर गया। उसके सुरेखा सांवली थी, बाद वाली भी कोई खास नहीं। पांच बरस के बाद कंचन के एक भाई भी हुआ, मगर कंचन दादी की दुलारी रही। उसके पिता की साध थी कि वह खूब पढ़े लिखे। कंचन ने अच्छी तरह पढ़ाई की, उस समय के चलन के अनुसार बीए किया और बीएड में नाम लिखवाया। एक दिन शीला घर आई तो खूब मटक कर मिठाई देती हुई बोली कि सुरेखा का रिश्ता आया है, बात पक्की समझो। फिर बहुत प्यार से देवरानी से कहा, जरा कंचन को मेरे संग भेज दो, कुछ गहने खरीदने हैं। आजकल की पसंद हमें तुम्हें क्या मालूम। दादी ने कहा, बड़ी तुम सुरेखा को ही संग ले जाओ ना। शीला जरा मुंह बनाकर बोली, लाख बार कहा मगर कहाँ मानी वह, कहती है जौहरी अंकल के सामने उसको शर्म आती है। अचला ने कंचन को नई सूती हैंडलूम की साड़ी पहनाई और भेज दिया। रंगीन साड़ी में कंचन खूब निखर आई। जौहरी की दुकान में एक स्त्री अपने पुत्र के संग पहले से ही बैठी थी। शीला ने औपचारिकता बरतते हुए उसको नमस्ते की। उसने भी ऐसा दिखाया जैसे पहचानती ना हो। जौहरी ने परिचय करवाया, यह मुकुंद हैं और ये है मिसेस टंडन। देर तक गहनों की खरीद फरोख्त होती रही। हर बार कंचन को मॉडल बनाकर ताई जी प्यार से निहारती थी। पूरे समय मुकुंद नाम का प्राणी उसको निर्निमेष घूरे जा रहा था। दो दिन बाद फिर यही कार्यक्रम दोहराया गया। इस बार कपड़े वाले के यहाँ ले गई शीला। इस बार वह लोग पहले पहुंची और मिसेस टंडन बाद में। उनके संग मुकुंद भी था। शीला ने फिर नाटक किया, अरे आप तो वही हैं ना जो गहने लेने आई थी। दोनों साड़ियां खुलवाती जाती।
मुकुंद इस बीच कंचन के पास आ बैठा। मुकुंद एमए करके आईएएस की तैयारी कर रहा था। वैसे उसके पिताजी की गेहूं और बासमती चावल की आढ़त थी और वह अकेला लड़का था, दो बहनों से बड़ा। कंचन उस पर मुग्ध हो गई। उसकी बातों का बस हाँ और ना में उत्तर देती रही। किसी लड़के से बात करने का उसके लिए यह पहला अवसर था। अपना नाम तो उसने बताया, मगर उसका नाम नहीं पूछा। अब शुरू हुई उनकी प्रेम कहानी। मुकुंद यदा कदा कॉलेज के बाहर मिल जाता, कुछ देर बातें कर लेता या आइसक्रीम खिला देता। कंचन कभी अकेली नहीं होती थी। एक दिन उसकी माँ उसी जौहरी की दुकान पर उसे लेकर गई। जौहरी ने बिना लाग लपेट के पूछा, बात पक्की हो गई इसकी? कब है शादी? कंचन हक्की बक्की रह गई। उसी ने बताया कि मिसेस टंडन ने आपकी बेटी को पसंद कर लिया है, इसकी ताई जी ही तो दिखलाने लाई थी। हम सबने तय किया था कि लड़की को न बताया जाए, इसलिए कुछ स्वांग रचा गया। अब अचला का माथा ठनका। शीला ने सुरेखा की बात तो चलाई थी और यह भी कहा था कि बात पक्की समझो, मगर कंचन को पसंद कर लिया है और वह रिश्ता नहीं हुआ, यह सब नहीं कहा। दादी को भी दाल में काला नजर आया, पर वह भी चुप रही। माँ ने कुरेदा तो कंचन ने मुकुंद के बारे में सब बता दिया। अब अचला ने उसे दबा दिया और कहा, तेल देखो, तेल की धार देखो। वही हुआ, शीला ने अपनी बेटी की सगाई मुकुंद से कर दी। बड़ों के बीच लेन देन भी हो गया। अब बारी आई चुन्नी चढ़ाने की। जब मिसेस टंडन चार स्त्रियों को लेकर कपड़े वाली दुकान पर गईं तो मुकुंद भी साथ गया। उस व्यक्ति ने मुकुंद को बता दिया कि आपकी दुल्हन तो इतनी गोरी नहीं है, हल्के रंग लीजिए। वह चकरा गया। उसने अगले दिन कंचन को ढूंढा और पूछा कि सगाई तो हो ही गई है, उसे कैसी साड़ी पसंद है? कंचन चकरा गई, सगाई तो ताई जी की बेटी की हुई है, आपको कुछ गलतफहमी हो गई है क्या? मुकुंद ने पूछा, तो क्या तुम सुरेखा नहीं हो? सो अगले ही दिन भांडा फूट गया और शीला की बेटी की सगाई टूट गई। वह कंचन को दिखाकर अपनी सुरेखा का रिश्ता करने चली थी। हालांकि इसमें मुकुंद की माँ जानकी की भी मिली भगत थी। शीला बहुत पैसे वाली थी। जानकी के पति का अनाज का काम था। शीला से रिश्ता हो जाने पर वह शराब बनाने के लिए उसके भाइयों को गन्ना और जौ सप्लाई कर सकेंगे।
इधर मुकुंद जो रीझा कंचन पर, तो उसको रोकना मुश्किल हो गया। सब बात समझते हुए कंचन की माँ और दादी ने मना कर दिया, मगर आग बराबर से लगी हुई थी। मिसेस टंडन को अपने बेटे की जिद के आगे झुकना पड़ा और रग्गू के आंगन में ही बिना बाजे गाजे के चुपचाप कंचन के फेरे करवा कर उसकी डोली उठवा ली। सुरेखा बैठी रह गई। शादी के बाद तीन बरस तक कंचन के कोई बच्चा नहीं हुआ। चौथे वर्ष जब होने लगा तब जाने क्या हुआ, उसकी रिक्शा को एक मोटरसाइकिल ने टक्कर मार दी। रिक्शा उलट गई और कंचन को गहरी चोट लगी। कूदने के कारण उसका गर्भ जाया हो गया। सास ने लंबी सांस लेकर सब्र कर लिया। बहुत दिनों तक कंचन माँ के घर पड़ी रही। इसी बीच शीला ने मिसेस टंडन के कान भरे, अरे ये तो थी ही बीमार शीमार, तुमने तो बहन सिर्फ रूप देखा, अब जब आस औलाद ही नहीं और इकलौता बेटा, दुश्मन के घर भी पूत और लक्ष्मी की तो कृपा होनी ही चाहिए। राम राम, भगवान भला करे। मुकुंद पर भी कुछ कुछ असर होने लगा। कंचन वापस आई तो उसका अवसाद उसके प्रेम को लीलने लगा। उसने शिक्षिका की नौकरी करने की इच्छा प्रकट की तो उसके ससुर जी मान गए। जब से वह आई थी एक वही उसके सच्चे हिमायती थे। अक्सर कहते, दो बेटियां विदा करके एक तुझे पाया है कंचन, तू सच में खरा सोना है। डॉक्टर ने कहा, इससे इसका मन बहल जाएगा और वह अपना दुख भूल जाएगी, छोटे बच्चों के बीच रहेगी तो खुश रहेगी। अब शीला ने फिर दांव फेंका। सुरेखा अभी तक कुंवारी बैठी थी। जहां भी मिलती जानकी को ताना देती, मेरी बेटी का दिल तोड़ा, माया मिली न राम। जानकी ने जानबूझकर बात बात पर कंचन से तकरार शुरू कर दी। घर में क्लेश रहने लगा। कंचन सब सह लेती, मुकुंद अभी भी उसी को अपने अंक में भरकर तुष्ट होता। मगर शीला और जानकी नहीं चाहती थीं कि उसका घर बसा रहे। पहले ही जानकी के मन में शीला का पैसा बसा हुआ था, मगर उसको यह भी पता था कि मुकुंद सिर्फ एक भली और सुंदर लड़की चाहता है। इसीलिए उसने शीला को उकसाया था कि कंचन को दूर से दिखाकर मुकुंद से हाँ करवा ली जाए, मगर उसकी यह तरकीब बुरी तरह पिट गई।
शीला बेहयाई से सुरेखा पर दांव खेल रही थी और जानकी की इसमें पूरी सहमति थी। आखिर दांव तो दांव ही है, लगा तो लगा, नहीं तो उसकी जेब से क्या जाता था। एक दिन रघु के वृद्ध पिताजी ने मुकुंद को सुरेखा के संग कंपनी बाग में देखा। कंचन ने पूछा तो मुकुंद ने डांट दिया, क्या समझा है मुझको तुमने? ऊंची जात का मर्द हूँ, छिचोरापन करूँगा। तब तो बात आई गई हो गई, मगर शीला ने सुरेखा को खुली छुट्टी दे दी। अपने घर मुकुंद और जानकी को परिवार समेत बुलाती। जानकी बहाने से सिर्फ मुकुंद को ले जाती। उसकी दोनों बेटियों की शादी हो चुकी थी। कंचन स्कूल में होती थी, पति अपने काम पर। कहती थी, मुझे किटी में जाना है, पर अकेली सजधज के मैं गलियों में नहीं जाऊंगी। अतः मुकुंद को घर भेज देना, मेरे संग चलेगा। किटी पार्टियां अक्सर दोपहर को होती थीं और चार पाँच बजे तक स्त्रियां घर वापस आ जाती थीं। शीला के घर तीसरे माले पर एक सायबान था। शीला ने उसको खूब सजा लिया। गर्मियों में वहीं छत पर सब सोते थे, अतः गुसलखाना भी था। वहीं सुरेखा ने मुकुंद पर डोरे डालना शुरू किया। किसी न किसी बहाने से उसकी छोटी बहनें नीचे उतर जाती थीं। शीला ड्रिंक्स भिजवाती, मुकुंद फंसता चला गया। सुरेखा गर्भ से हो गई। पहले तो शीला ने बात दबाए रखी। जब चार महीने निकल गए तब जानकी के घर जाकर हाय तौबा मचाई। मुकुंद को काटो तो खून नहीं, कंचन को क्या जवाब दे। अचला ने माथा पीट लिया। उसका पति रघु अपने भाई के आगे जाकर रोया, मगर मुकुंद दो घर का हो गया। कंचन ने मुंह से कोई प्रतिवाद नहीं किया, मगर मुकुंद को उसके हाल पर छोड़ दिया। शीला ने जानकी को सुझाव दिया, तुम हिम्मत करो, अरे क्या किसी की दो बीवियां नहीं हो सकती? धन की कमी न रखूंगी, सुरेखा को भी यहीं बसा लो, बच्चा तो तुम्हारा ही है। मुकुंद का सपना था आईएएस अफसर बने। एक एमए के बाद तीन बरस का लॉ भी पढ़ लिया, मगर अब आगे की तैयारी में यह सब बखेड़ा उठ खड़ा हुआ। शीला ने शिकंजा कसा तो उसने मना कर दिया। कहा कि बिना तलाक लिए वह दूसरी बीवी नहीं लाएगा, यह सरासर गैर कानूनी है। कंचन को तलाक देने की कोई वजह नहीं थी। अभी वह तीस वर्ष से भी कम उम्र की थी और बांझ नहीं थी। जानकी ने इसलिए कंचन को तंग करना शुरू किया ताकि यह तंग आकर खुद ही तलाक ले ले। कंचन चुपचाप सब सहती रही। उसको विश्वास था कि एक बार शीला हट जाएगी तो सब ठीक हो जाएगा।
शीला ने कई दांव खेले। सुरेखा सड़क पर खड़ी होकर आती जाती कंचन को गालियां देती। कभी उसके पीछे लोफरों का झुंड लगवा दिया। वह पर्दे वाली रिक्शा से आने जाने लगी। घर में वह शाम को चुपचाप रसोई में चली जाती थी और किसी से कुछ नहीं कहती थी। रात को नहा धोकर अपने कमरे में जमीन पर बिछौना कर अलग सो जाती। मुकुंद का मुंह नहीं था उससे बात करने का। सुरेखा का पेट दिखने लगा था। शीला जानकी की जान खाए जा रही थी। हार कर जानकी ने कहा कि वह बच्चे को रख लेगी, मगर शीला ने यह सारा कांड अपनी डाह के कारण किया था। कंचन को दिखाकर अपनी बेटी की शादी करवाने वाली बात सारे समाज में फैल गई थी। अतः कोई भी रिश्ता उससे करने को राजी नहीं था। जानकी ने मुकुंद से कहा कि वह कंचन को बच्चा लेने के लिए राजी कर ले। कंचन जानती थी कि इस पर भी शीला और सुरेखा उसका जीवन हराम कर देंगी, अतः वह बिना उत्तर दिए अपने काम पर चली गई। उस दिन उसने इंद्रेश से कहा, मुझे डर लग रहा है, यह लोग कहीं कोई चाल न चलें। इंद्रेश ने साहस दिलाया और कहा, चल मैं तेरी रिक्शा में संग चलूंगी। मेरे तो सात भाई हैं, अगर कोई छेड़खानी करेगा तो मैं उसको मजा चखवा दूंगी। इंद्रेश भी उसी मोहल्ले में रहती थी जहां कंचन की ससुराल थी। दो गली पहले वह उतर गई अपनी गली में जाने के लिए। कंचन का घर बस 200 गज दूर था। कंचन अपनी गली में मुड़ी ही थी कि किसी ने उसके मुंह पर पीतल की पिचकारी से तेजाब फेंका। वह चीखी तो इंद्रेश तक आवाज़ पहुंची। जब तक लोग आए और उसके मुंह पर पानी डाला, वह बुरी तरह जख्मी हो चुकी थी। इंद्रेश ने जब चीखें सुनी तो वह उल्टे पैरों भागी आई और शोर मचाया। रिक्शे वाले के ऊपर भी छींटे पड़े थे, मगर उसकी सिर्फ बांह जली कहीं कहीं से। मामला पुलिस कोर्ट में गया। रिक्शे वाले की गवाही पर दो लड़कों को पकड़ा गया। उन्होंने बताया कि सुरेखा ने तेजाब उनको दिया था। सुरेखा ने बताया कि तेजाब शीला अपने बाप के शराब की भट्टे से लाई थी। उन दो गुंडों ने खुद ही यह कबूला कि उनको शीला ने कंचन को जान से मारने के लिए पैसा दिया था, अतः उन्होंने ही कंचन की रिक्शा को स्कूटर से मारा था।
मगर वह बच गई। रिक्शे वाला तो पहले ही छिटक कर दूर जा गिरा था, जिससे वह बच गया। वह दोनों शीला के भाइयों के पाले हुए गुंडे थे। शीला और सुरेखा को साजिश के लिए सात सात वर्ष की कैद हो गई। जानकी और मुकुंद को दूसरी शादी की साजिश के लिए तीन साल की जेल हुई। जानकी को तो बेल मिल गई, मगर मुकुंद को नहीं। सुरेखा ने एक लड़की को जन्म दिया। उसकी बहनों की भी शादी नहीं हुई। शीला के आदमी को लकवा मार गया। शराब की दुकान बंद हो गई। छोटी बेटी ने भागकर किसी से शादी कर ली। अब बीच वाली सुरेखा की बबली को पाल रही है और पिता की सेवा कर रही है। कंचन के भाई और पिता ने उसको पूरा सहारा दिया और उसका इलाज करवाने में जी जान लड़ा दी। कंचन ने फिर से जीना सीख लिया है। उसने अगले दिन उस बच्ची को बुलाकर प्यार किया और टॉफियाँ दी। इंद्रेश से कहा, इंद्रेश, मेरा आईना अपना सच बोलता है, मगर mera dil अपना है। इस चेहरे के पीछे मैं वही कंचन हूँ। धन्यवाद। यदि आपको यह कहानी अच्छी लगी हो तो कृपया चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य करें। एक बार पुनः धन्यवाद।